Hello friends, welcome back to my channel visual art history Mahi S. Friends, आज हम जिस कला के बारे में बात करेंगे वो दक्खिनी चित्रकला शैली होगी। जैसे कि इसके नाम से ही समझ में आ रहा है कि दक्खिनी चित्रकला शैली दक्षिण की हो सकती है, ये दक्षिण से ही बिलोंग करेगी, भारत के दक्षिण में। जैसे कि आप जान सकते हैं कि अहमदाबाद, हैदराबाद, ये सारे जो हैं वो दक्षिण में हैं भारत के। तो इसका दक्षिण का जो विजयनगर के राजाओं और समकालीन बहमनी सुल्तानों का शासन था, उनका ही क्षेत्र उत्तर और दक्षिण के नर्मदा व तुंगभद्रा नदियों से घिरा हुआ था। यह सुल्तान का साम्राज्य चौदहवीं शताब्दी से सोलहवीं शताब्दी के मध्य सुदृढ़ रूप से स्थापित हो गया था। तो साम्राज्य स्थापित हो गया था। साम्राज्य के साथ साथ जो वहाँ के महल बनते थे, जो वहाँ की चित्रकारियाँ हुई शासनकाल में, तो वो सारी चीज़ें जो आएंगी वो दक्षिणी चित्रकला शैली में आएंगी। तो जैसा कि हम टाइम पीरियड से समझ सकते हैं कि <clears throat> चौदहवीं से सोलहवीं में जब ये साम्राज्य स्थापित होता है और उसके बाद जब हम बात करेंगे इसकी कला शैली की, तो हमें ये पता चलेगा कि ये पूरी तरह से मुग़ल काल की चित्रकला शैली के पैरेलल चलती रही है। मुग़ल काल भी आपके स्टार्ट होता है 1550 से अठारह सौ सत्तावन तक, जबकि औरंगज़ेब का शासनकाल आया था तभी मुग़ल कला शैली का पतन हुआ था। उसी के बाद से मुग़ल कला का अस्तित्व ख़त्म हो चुका था। और उसी तरीके से औरंगज़ेब ने ही यहाँ के राजा के शासक शासकों को दक्षिणी चित्रकला शैली को का भी पतन उसी के कारणवश हुआ, जबकि असफ शाह चतुर्थ अठारह सौ उनतीस से सत्तावन तक और असफ शाह पंचम जो था अठारह सौ सत्तावन eighteen fifty seven to sixty one ईस्वी तक जब वो अपने शासनकाल में थे, उसी समय इनसे मुठभेड़ हुआ, उनसे एक तरह से जंग होती है और उसके बाद ये लोग अपनी राजकाज और अपने शासन को छोड़ देते हैं, मतलब विलीन हो जाता है औरंगज़ेब के। तो इस तरीके से उस समय जब दक्षिणी चित्रकला शैली थी अपनी मौलिकता को खो देती है। और इसमें जब दक्षिणी चित्रकला शैली जो थी वो कई राजाओं, कई शासकों के, जैसे कि मुग़ल काल का हम पढ़ते हैं तो मुग़ल काल में एक ही वंश के जैसे बाबर, हुमायूं, अकबर, जहांगीर, शाहजहाँ, फिर औरंगज़ेब, ये सारे जो आते हैं तो एक ही ख़ानदान से रिलेटेड होते हैं। पर दक्षिणी कला शैली में अलग-अलग वंश के कला सॉरी शासक आते हैं। तो जैसे कि हम मान सकते हैं, कह सकते हैं कि चौदह सौ नब्बे से पंद्रह सौ बारह ईस्वी के मध्य बहमनी साम्राज्य का विघटन और पतन हो गया था। इसके पश्चात दक्षिण में जब जो सल्तनतों का साम्राज्य स्थापित हुआ, राजवंशों का साम्राज्य स्थापित हुआ, उसमें पांच राजाओं का शासन था, जिसमें बीदर का बीदर शाही वंश, फिर विरार का इमाद शाही वंश और बीजापुर का आदिल शाही वंश, गोलकुंडा का कुतुब शाही वंश और अहमदाबाद का निजाम शाही वंश। तो ये सारे जो अलग-अलग थे क्षेत्र, वो बाद में ये पांचों राज्यों ने एक साथ संधि कर ली और एक हिंदू राज्य का वो करा। इन्होंने ता, तालीकोट युद्ध में हराकर विजयनगर की स्थापना की और विजयनगर राजधानी को लूटा और विध्वंस किया और उसे जलाया और इस राजधानी के विध्वंसावशेष तुंगभद्रा के दक्षिणी तट पर आज भी देखे जा सकते हैं। तो इस तरीके से इन राज्यों का जो प्रारंभ था बहमनी राज्य की परंपरा को बनाए रखा, परंतु कालांतर में केवल तीन राज्यों का ही कला परंपराएं आगे विकसित हुई। आगे चल के जो राज्य विकसित हुए, जो कलाएं विकसित हुई, वो उसमें थी बीजापुर, गोलकुंडा और अहमदनगर। तो ये सारे जब हम बात करेंगे तो ज़्यादातर जो कलाकृतियाँ हम पढ़ते हैं दक्षिणी शैली में, वो नोट डाउन कर लेने वाली चीज़ें हैं इसमें कि बीजापुर, गोलकुंडा और अहमदनगर जो थे वही एक मेन केंद्र थे। जैसे कि हम मुग़ल काल में पढ़ते हैं, राजस्थानी काल में पढ़ते हैं और पहाड़ी में पढ़ते हैं, तो कौन-कौन से केंद्र होते हैं, वैसे ही दक्षिणी के जो केंद्र होते हैं वो बीजापुर, गोलकुंडा, अहमदनगर। अभी मैं स्टार्ट इसलिए नहीं कर रही हूँ क्वेश्चन कि पहले एक बार आपको जैसे होता है ना इंट्रो दे दिया जाए, तो इंट्रो आपको समझ में अगर आ जाता है तो क्वेश्चन भी हम बात करते चलेंगे। जबकि इसमें मैंने 25 क्वेश्चंस रखे हैं, 25 क्वेश्चंस में ये पूरे चैप्टर को मैंने इन्वॉल्व कर लिया है। तो आपका ये वाला चैप्टर आज पूरा क्लियर हो जाएगा अगर आप मेरी वीडियो को ध्यान से सुनेंगे तो आपका दक्षिणी शैली में अब कहीं से कुछ भी पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं होगी। मुझे लगता है कि इस वाले चैप्टर से, इस वाले पार्ट से 36 जो मॉक टेस्ट है, इससे आपका पूरा दक्षिणी शैली क्लियर हो जाएगा और आप इसको exam तक एक दो बार और रिवाइज़ कर लेंगे तो दक्षिणी शैली क्लियर हो जाएगा। मैंने पाल शैली, गुजराती शैली, अपभ्रंश शैली ये सारा कराया, उसके बाद मुगल काल करा दिया है, अभी दक्षिणी शैली करा रही हूँ। इसके बाद नेक्स्ट चैप्टर लेके आऊँगी। मैं चैप्टर वाइज ही मॉक टेस्ट कराती जा रही हूँ, तो आप मेरे वीडियो से जुड़े रहेंगे तो आपको काफ़ी हेल्प होगा। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं फर्स्ट नंबर का क्वेश्चन, बहमनी साम्राज्य की नींव कब पड़ी थी? हालांकि कुछ लोग बोलते हैं कि आप बहुत ज़्यादा बातें करते हैं, तो मैं बातें तो नहीं करती, मैं तो डिटेल में आपको जैसे एक इंट्रो दे दिया, अब मैं क्वेश्चन बताऊंगी और क्वेश्चन के साथ अगर आंसर देने में अगर उसको डिटेल में डिस्क्राइब कर रही हूँ तो जिसे अच्छा लगे वो तो ठीक है, जिसको नहीं अच्छा लगे मैं क्या कर सकती हूँ। मैं शॉर्ट में या तो सिर्फ क्वेश्चन बोलती जाऊँ चली जाऊँ तो आपको अच्छा लगे तो ठीक है, बट मेरा स्टाइल यही है, मैं पूरे क्वेश्चन को डिटेल में आपको बताती चली जाती हूँ, जिससे मुझे भी सेटिस्फेक्शन होता है कि मैंने आपको समझाया है, ना सिर्फ क्वेश्चन बताया है, मैं समझाते हुए जाती हूँ। तो मुझे ऐसा लगता है कि आपको कॉन्सेप्ट अगर क्लियर हो जाएगा, कोई चीज़ रटते नहीं है, कोई चीज़ रट के नहीं पढ़ना चाहिए, जो भी चीज़ें पढ़ना चाहिए वो समझ के पढ़ना चाहिए। तो अगर मैंने उस कंपैरिजन कर दिया मुग़ल से, मुग़ल के शासकों से, मुग़ल के से दक्षिणी शैली को और कौन-कौन से शासक थे कैसे, तो आपको बहुत ही क्लियर हो जाएगा कौन-कौन सी कलाकृतियाँ बस याद करने को रह जाएंगी कि कौन किसी कलाकृतियाँ किस शैली में आती हैं। ठीक है, तो बहमनी साम्राज्य की नींव कब पड़ी थी? 1317, 1450, 1470 और 1480। इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। जबकि 1317 में बहमनी साम्राज्य की नींव पड़ी थी, पर 1425 में बीदर की को बहमनी साम्राज्य ने राजधानी बनाया था। बीदर जो एक प्लेस है उसमें बहमनी साम्राज्य ने अपनी राजधानी बनाई थी। और इसमें सबसे पहले आ, आ, आदम शाह बली बहमनी जो था वो नेक्स्ट क्वेश्चन में पढ़ते हैं हम, दक्खिनी शैली का सर्वप्रथम सुल्तान कौन था जिसने कला के प्रति रुचि दिखाई? तो आदम शाह, आदम शाह बली बहमनी, मोहम्मद आदिल शाह, ए बी दोनों। तो राइट आंसर इसका बी हो जाएगा, आदम शाह बली बहमनी। आदम शाह बली बहमनी जो था वो सबसे पहले कला के प्रति रुझान दिखाया था। उन्होंने 1432 में बीदर दुर्ग का निर्माण करवाया था और महल में कच्छों में बेल बूटों का सजावट करवाया था। इस समय तीन कच्छों में सुंदर पुष्प पुष्प मालाएं चित्र थी, पर आज ये नष्ट हो चुकी हैं पूरी तरह से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं थर्ड, अहमद शाह बली बहमनी का मकबरा किस शैली में सुसज्जित है? तो इससे क्या पता चलेगा, जब हम उसकी शैली समझेंगे तो जो दक्षिणी शैली थी वो किससे प्रभावित थी। जैसे मुगल कला शैली किससे प्रभावित थी? ईरानी और भारतीय शैली से। और अहमद शाह बली बहमनी का मकबरा जो था वो ईरानी शैली से प्रभावित था। राइट आंसर इसका ए हो जाएगा, ईरानी शैली। उसमें कलाकृतियों को इस प्रकार बहमनी सुल्तान जो था वो कला का पारखी था और उस वो परंपराओं को बखूबी समझता था, पर उसने दक्षिणी कला को यथोचित विकास नहीं कर पाया। वो भले ही वहाँ से कलाकारों, ईरानी कलाकारों को बुलाता था और चित्रों को बनवाता था, पर उसको उतना विकास नहीं कर पाया जितना कि हम सोच सकते हैं मुग़ल काल के जैसे राजाओं ने संरक्षण दिया और विकसित किया, उसमें कलाकारों को, बहुत सारे कलाकारों को संरक्षण दिया। वैसे यहाँ पर नहीं होता है। यहाँ पर अहमद शाह बली बहमनी ने कलाकृतियों में रुचि तो दिखाई थी, पर उतना उत्कृष्टता से नहीं दिखा पाए थे। दक्षिणी शैली का प्रमुख केंद्र किस राज्य में था? अब जब हम केंद्र की बात करते हैं तो कौन-कौन से केंद्र होते हैं दक्षिणी कला शैली के, तो उसमें है फर्स्ट नंबर में ए में बीजापुर, गोलकुंडा तथा अहमदनगर हैं। तो ऑप्शन में सारे बिरार, गोलकुंडा, हैदराबाद, बीदर, बिरार और बीजापुर। तो बीदर बिरार भी होते हैं, बिरार, गोलकुंडा, हैदराबाद भी होते हैं, पर जो मेन प्लेस था वो बीजापुर, गोलकुंडा और अहमदनगर था। जब हम मेन केंद्र की बात करेंगे तो बीजापुर, गोलकुंडा और अहमदनगर होते हैं। बीदर और बिरार को भी इन्हीं राज्यों में अपने में मिला लिया गया था, इसलिए मुख्यतः यही तीन राज्य दक्षिणी शैली की राजनीतिक सीमाएं हो गई थी। चित्रकला की जो परंपरा थी उनको बनाए रखने में इन्हीं तीनों ने खास महत्व रखा था। और औरंगजेब तक लगभग सौ वर्षों तक मुगलों के साथ यहाँ पर कड़ा संघर्ष रहा और उसके बाद कला का क्षति हो गया था, कला का मौलिकता कला ने खो दिया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फिफ्थ नंबर का। इसमें ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन है, थोड़ी वीडियो बड़ी होगी। यह किस कला समीक्षक का कथन है कि दक्षिणी कला चित्रकला का विकास मुगल चित्रकला से भिन्न रूप में हुआ था? हालांकि आदान प्रदान भी हुआ, एक दूसरे को उन्होंने देखा भी, अन-, अनुकृति भी किया, अनुकरण भी किया और प्रभाव भी पड़ता है, पर भी कौन सा ऐसा समीक्षक था जिसने ये बात कही कि दक्षिणी चित्रकला शैली विकास मूल मुगल चित्रकला से भिन्न रूप से हुआ? क्योंकि दक्षिणी ईरानी, अरेबियन तथा आतोमन चित्र तत्वों का प्रभाव दक्षिण कलम से अधिक समा गया, उत्तर जबकि उत्तरी ईरानी व तुरानिया प्रभाव उत्तर भारत की मुगल चित्रकला में समा गई थी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ये वाला स्टेटमेंट जो था वो हरमन गोएट्ज ने लिखा था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन सिक्स नंबर का है, बीजापुर के आदिल शाह वंश का संस्थापक कौन था? बीजापुर, बीजापुर जैसे कि हमने पढ़ा कि बीजापुर का संस्थापक कौन था? आदिल शाह। तो उसका जो मेन संस्थापक था वो कौन था? तो उसका राइट आंसर हो जाएगा बीजापुर का आदिल शाह वंश का बड़ा प्रेमी था और इस आदिल शाह सल्तनत का प्रतिष्ठापक कौन था? वो था Sultan Yusuf Adil Shah. Right answer is D, Yusuf Adil Shah था। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन सातवां। अब जैसे मुगल काल में हम चित्रकला के बारे में पढ़ते हैं, कौन-कौन सा चित्र कहाँ पर किस शैली में बना है, क्योंकि जैसे अकबर काल में वहाँ पे शैली नहीं थी, वहाँ मुगल शैली एक थी और उसमें राजाएं चेंज हो गए हैं। जैसे राजा को क्या पीढ़ियाँ पीढ़ियाँ चेंज होती गई हैं, पर यहाँ पर क्या था कि जो दक्षिणी शैली थी उसमें बीजापुर, गोलकुंडा और जो अहमदनगर था, ये सारे जो मेन शैलियाँ थी वो आ जाती हैं। जैसे हम राजपूत शैली में पढ़ते हैं, राजस्थानी शैली में पढ़ते हैं, उस तरीके से यहाँ पर भी शैलियाँ चेंज हो जाती हैं। तो सघन वर्ण में खड़ी स्त्री किस काल, काल का चित्र है? मुगल शैली का, राजपूत शैली का, मेवाड़ शैली का या दक्षिणी शैली का? तो इसका दक्षिणी शैली राइट आंसर हो जाएगा डी। ओके, हाथियों की लड़ाई जो कि दक्षिणी शैली का एक बहुत ही महत्वपूर्ण चित्र है। हाथी की लड़ाई, हाथी जो कि हाथी जलधारा के पास है, इस तरीके से भी एक तो चित्र हुए हैं। तो इसमें मुगल काल शैली, राजपूत शैली, मेवाड़ शैली, दक्षिणी शैली, तो यहाँ पर भी राइट आंसर डी हो जाएगा, दक्षिणी शैली। हाथियों की लड़ाई भी दक्षिणी शैली का है। भारत इतिहास में संशोधक में इस यही नहीं, ब्रिटिश संग्रहालय में ये लंदन और प्रिंस ऑफ वेल्स संग्रहालय मुंबई में संग्रहित हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं नाइन, दक्षिण के किस शासक के शासनकाल के दौरान मुगल कला का आदान प्रदान हुआ था? अहमद शाह, अहमद शाह बली बहमनी, मोहम्मद आदिल शाह, सुल्तान यूसुफ आदिल शाह। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? मोहम्मद आदिल शाह। मोहम्मद आदिल शाह जो थे, राइट आंसर इज सी। इनका जो टाइम पीरियड था वो 1627 से 1657, 1627 टू 1657 तक था। और तुजुके जहांगीरी में उल्लेख है कि जहांगीर ने एक छवि इब्राहिम आदिल शाह के पास भेजा था। तो ये जो उल्लेख है ये तुजुके जहांगीरी के द्वारा मिलता है। और दक्षिणी शैली का जो शासक था वो, अ, मोहम्मद आदिल शाह, वो मुग़ल काल के स-, चित-, दौरान वहाँ के राजाओं से आदान प्रदान चित्रकारियों का करता था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दसवां, मोहम्मद आदिल शाह ने आसार महल, मोहम्मद आदिल शाह ने आसार, आसार महल होगा, आसार महल का सॉरी सज्जा, यहाँ पे सज्जा होना चाहिए था, सज्जा महल की सज्जा कहाँ के कलाकारों को बुलवाकर करवाई थी? ठीक है, तो यहाँ पर ऑप्शन में है फारस से इटालियन कलाकार थे, तबरेज से, मथुरा से। तो राइट आंसर इसका बी हो जाएगा, इटालियन कलाकारों को बुलाकर मोहम्मद आदिल शाह ने आसार महल का की सज्जा करवाई थी। Okay, next question number 11, Ragini Shri Raga, Ragini Shri Raga नामक चित्र किस शैली का चित्रित ग्रंथ है? तो ये जो है वो दक्षिणी शैली में किस शैली का, इसमें जो उसके ब्रांच थे गोलकुंडा, अहमदाबाद, बीजापुर, हैदराबाद, तो इसमें पूछता है कि जो रागिनी श्री राग था वो बहुत ही फेमस चित्र है रागिनी श्री राग का, तो वो है बीजापुर का। बीजापुर में जो चित्र हुए हैं ये पूरी तरह से इसमें ऊपर कुछ, अ, डिस्क्रिप्शन में भी लिखा हुआ है, मीन्स जो अ, कह सकते हैं कि उन सब उस समय की जो लैंग्वेज थी उनकी, उसमें कुछ लिखा हुआ है ऊपर। और न, बहुत ही सुंदर रागिनी, अ, का एक राग का चित्रण हुआ है और बड़ी ही सुंदर तरीके से ये चित्र किया गया है। ये इस पे मुग़ल काल का प्रभाव हम देख सकते हैं कि बीजापुर से रिलेटेड है। राइट आंसर इसका सी हो जाएगा, बीजापुर, जो कि दक्षिणी शैली का एक महत्वपूर्ण श-, अ, शैली थी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन 12 देखते हैं, किसके शासनकाल में तारीफ हुसैन शाही नामक काव्य को चित्रित करवाया गया था? अहमद शाह, अहमद शाह बली बहमनी, मोहम्मद आदिल शाह या सुल्तान मुर्ताजा। तो, अ, इसमें राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? ए, सुल्तान मुर्ताजा जो थे वो 1565 से पंद्रह सौ उनहत्तर, 1565 टू 69 ईस्वी तक मुर्तज़ा थे और उनके शासनकाल में उन्होंने अपने पिता की प्रशंसा में तारीफ़ हुसैन शाही का निर्माण कराया था। तारीफ़ हुसैन शाही सुल्तान मुर्तज़ा ने अपने पिता की प्रशंसा में इसको करवाया था। 1565 में निज़ाम शाह की मृत्यु के बाद उसका अल्पवयस्क पुत्र मुर्तज़ा जब गद्दी पर बैठा तो इस ग्रंथ में मालवा में चित्रित नियामतनामा का प्रभाव भी दिखाई देता है, जो कि ईरानी है। यह ग्रंथ भारत इतिहास संशोधक मंडल पूना में संग्रह में है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा D, Sultan Murtaza. Okay, next question number thirteen, तारीफ़ हुसैन शाही। तारीफ़ हुसैन शाही में कितने चित्र प्राप्त हुए हैं? तारीफ़ हुसैन शाही में कितने चित्र प्राप्त हुए हैं? इसमें कुल बारह चित्र प्राप्त हुए हैं। राइट आंसर इज सी, बारह चित्र प्राप्त हुए हैं। जैसे कि हम पढ़ते हैं मुगल काल के चित्रों में, पांडुलिपि चित्र में चित्रित ग्रंथों में कितने चित्र हैं, उसी तरीके से यहाँ पर तारीफ़ हुसैन शाही में कितने चित्र हैं, बारह चित्र प्राप्त होते हैं। गोलकुंडा के संस्थापक कौन थे? अब बीजापुर के बाद हम अहमदनगर, अहमदनगर के बाद गोलकुंडा की बात करेंगे। इससे पहले जो मैंने दो, दो क्वेश्चन बताया वो गोल अहमदनगर से रिलेटेड था। अभी गोलकुंडा के बारे में पढ़ेंगे। गोलकुंडा के संस्थापक कौन थे? इब्राहिम कुतुब शाह, अहमद शाह बली बहमनी, मोहम्मद आदिल शाह या सुल्तान यूसुफ आदिल शाह। ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा Ibrahim Qutb Shah. Ibrahim Qutb Shah, right answer is A, Ibrahim Qutb Shah, जिसका टाइम पीरियड था 1530, 1530 से 1580। ठीक है, इसी के द्वारा गोलकुंडा के सर्वप्रथम शासक स्थापित हुआ था। विजयनगर के पतन के बाद गोलकुंडा की ही सबसे ज़्यादा लाभ, गोलकुंडा को ही सबसे ज़्यादा लाभ हुआ था, क्योंकि विजयनगर के अनेक कलाकार एवं वास्तुकार यहाँ आकर रहने लगे और कुतुब शाह के संरक्षण में इन्होंने काम करना शुरू किया। तो उसके बाद क्या हुआ था कि इब्राहिम कुतुब शाह के शासनकाल में चित्रकारियाँ और जो भी कलाकृतियाँ हुई काफ़ी उत्कृष्ट हुई थी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 15, चार मीनार की स्थापना किसने की थी? अब चार मीनार हम इसलिए जो इसमें देखते हैं कि जो दक्खिनी शैली थी उसी के साथ उसी के टाइम पीरियड में चार मीनार उसी के शासन, जो दक्खिनी शैली के शासक थे उसी के शासक ने बनवाया था। तो आप को रिलेट कर सकते हैं कि जो चार मीनार का टाइम पीरियड था उसमें हम दक्खिनी शैली पढ़ते हैं। ठीक है, तो चार मीनार की स्थापना किसने की थी? अहमद शाह, अहमद शाह बली बहमनी, मोहम्मद कुली कुतुब शाह, सुल्तान यूसुफ आदिल शाह। मोहम्मद कुली कुतुब शाह ने इसकी रचना की थी, ठीक है, इसकी स्थापना की थी। और मोहम्मद कुली ने अपनी पत्नी बेगम भागमती के सम्मान में ये पंद्रह सौ पचासी ईस्वी में हैदराबाद की राजधानी को बनाया था और उसे व्यवस्थित ढंग से बसाया था। और सन पंद्रह सौ इक्यानवे ईस्वी में हैदराबाद में चार मीनार का निर्माण कराया था। तो पंद्रह सौ इक्यानवे याद रखना है, पंद्रह सौ इक्यानवे, ठीक है। विजय द्वार के नाम से इसको जानते हैं, जो चार मीनार है उसको विजय द्वार के नाम से भी जानते हैं। जैसे गेटवे ऑफ इंडिया है, इंडिया गेट है, वैसे ही एक चार मीनार भी गेट है जो कि विजय द्वार के रूप में बनाया गया था। और ये अभी तेलंगाना जो हम डिवाइड होने के बाद तेलंगाना में स्थित है। यह इंडो इस्लामिक शैली में निर्मित किया गया है, ठीक है। ये मैंने एक चार मीनार का विकीपीडिया से एक चित्र निकाला था, ये आप देख सकते हैं किस तरीके से ये गेट की तरह से है, जैसा कि हम बात करते हैं। अब इसमें क्या है, चार मीनार इसका नाम क्यों पड़ा, क्योंकि इसमें चार मीनारें बनी हुई हैं, इस वजह से इसका नाम चार मीनार पड़ा था, बन गया था। और इस ये इस्लामिक है और नाइन फिफ्टीन नाइन्टी वन में यहाँ पे विकीपीडिया में भी इसका टाइम पीरियड दिया हुआ है। और किसने बनवाया था, कुली कुतुब शाह ने, ठीक है। और एक बहुत ही महत्वपूर्ण पॉइंट है, यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में भी इसको ले लिया गया है। और इसका जो यूनेस्को ने इसको सितंबर टेंथ सितंबर 2010 में इसको अपने संरक्षण में ले लिया था। जो चार मीनार का यहाँ पर लिखा हुआ है, यूनेस्को ऑन सितंबर टेन इसको सबमिटेड किया था, ठीक है। तो ये चीज़ भी याद रखनी है कि चार मीनार को यूनेस्को में कब शामिल किया गया था, तो 10 सितंबर 2010 को। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 16, मैना और नारी चित्र किस शैली में निर्मित है? तो दक्षिणी शैली के कौन सी शैली में निर्मित है? दक्षिणी शैली तो है ही ये मैना और नारी। दक्षिणी शैली में गोलकुंडा में ये निर्मित है, गोलकुंडा में। ओके, तो ये चीज़ भी याद रखनी है, मैना और नारी गोलकुंडा दक्षिणी शैली। गोलकुंडा कला में चित्रित पांच नृत्यांगनाओं का चित्र कहाँ पर संग्रहित है? क्वेश्चन इस तरीके से भी आ जाता है कि चित्र कहाँ संग्रहित हैं, कहाँ किस चीज़ कैसे बने हैं, ये सारी चीज़ें किस शैली में हैं, इस तरीके से। तो मैंने कुछ जो चित्र का संग्रहित का बताया हुआ है, जिक्र किया है बुक्स में, उसका मैंने वो भी ले लिया है। तो गोलकुंडा कला में चित्रित पांच नृत्यांगनाओं का जो चित्र है वो कहाँ पर संग्रहित है? बोस्टन संग्रहालय, Prince of Wales museum, British संग्रहालय लंदन, या इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर सी, ब्रिटिश संग्रहालय लंदन में इसको संग्रहित किया गया है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 18, गोलकुंडा शैली में किस शासक ने व्यक्ति चित्र एवं दरबारी चित्रों, सॉरी यहाँ पर चित्रों का निर्माण करवाया था? गोलकुंडा शैली में भी सभी चित्रों का निर्माण हुआ था और दरबारी चित्रों का निर्माण हुआ था। जैसे कि मुगल काल में हमने पढ़ा है कि, कि कौन सा, जैसे वहाँ विशन दास था एक, जो कि सभी चित्रों को बनाने में बहुत ही माहिर था। तो इस तरीके से हम गोलकुंडा में भी पढ़ सकते हैं। तो उस समय के संरक्षण संरक्षक के बारे में यहाँ पे पूछ रहा है कि गोलकुंडा शैली में किस शासक ने व्यक्ति चित्र और दरबारी चित्रों का निर्माण करवाया था। इसका राइट आंसर हो जाएगा मोहम्मद कुतुब शाह ने। मोहम्मद कुतुब शाह ने, right answer is D, Mohammad Qutb Shah ने सभी चित्रों, व्यक्ति चित्रों और दरबारी चित्रों का निर्माण करवाया था। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 19, हिंद दीवाने हाफिज नामक सचित्र पोथी का चित्रण कब हुआ था? दीवाने हाफिज सचित्र पोथी जो थी वो गोलकुंडा में हुई थी और इसका जो टाइम पीरियड था वो 1610 टू 20, 10 साल लगे थे इसको बनाने में, सोलह सौ दस से 1620 के समय पीरियड में। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर देखते हैं 20, अबुल हसन ताना शाह। अबुल हसन ताना शाह ने 1627 से 1687 मीन्स 1627 टू 1687 ईस्वी में रागमाला के चित्रों में तेज चमकीले रंगों का प्रयोग किया है, जिसमें किस शैली का प्रभाव दिखाई देता है? तो उसमें जब चटकीले रंगों का, चमकीले रंगों का प्रयोग कर लिया है तो उसमें किस शैली का प्रभाव दिखाई देता है? तो राजपूत शैली यहाँ पे ऑप्शन में है, राजपूत शैली, मुगल शैली, ईरानी शैली या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, मुगल शैली। जो चित्रों में उन्होंने चमकीले रंगों का प्रयोग किया है रागमाला में, उसमें मुगल शैली का पूरी तरह से प्रभाव है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन 21, बसंत राग नामक चित्र दक्षिणी शैली में किस दक्षिणी शैली में किस राज्य से संबंधित है? तो दक्षिणी शैली में जैसे हमने पढ़ा गोलकुंडा, बीजापुर, अहमदनगर और बिदार, ये सारे दक्षिणी शैली के केंद्र हैं। अब इसमें पूछ रहा है कि ये कौन से स्थान से संबंधित है, तो ये हो जाएगा राइट आंसर इसका सी, अहमदनगर से है। ओके, अब अबुल हसन तानाशाह और औरंगजेब की सेना ने सन 1688 ईस्वी में गोलकुंडा पर घेरा डाल दिया था और इस सभी राज्यों के समाप्त कर इनके ऊपर हैदराबाद का मुगल सूबेदार नियुक्त कर दिया था। तो कहा जाता है कि इसी समय से जो दक्षिणी शैली थी वो पूरी तरह से अपनी मौलिकता खोना शुरू कर दी। जब राजा अपने राज्य में, अपने दरबार में कंसंट्रेट नहीं कर पाते हैं, जैसे अपनी अगर सुरक्षा में ही लग गए, नेक्स्ट कोई पड़ोसी राजा आके उन पे हमला कर देता है, तो वो कहाँ से कलाकृतियों पे ध्यान देंगे, वो अपने आप को बचाने पे ज़्यादा फोकस करेंगे। तो इस वजह से इस समय जो दक्षिणी शैली थी वो ह्रास होने लगी थी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 22, रागनी मधु माधवी नामक चित्र किस शैली का है? गोलकुंडा, बीजापुर, अहमदनगर या बिदार? तो ये राइट आंसर हो जाएगा इसका गोलकुंडा का है। Right answer is A, Golconda. Okay, next question number third, twenty third, Tuzuk ए आसफी नामक ग्रंथ का लेखक एवं चित्रण किसने करा था? तुजुक ए आसफी नामक ग्रंथ का लेखन और चित्रण किसने करवाया था? अहमद शाह बली बहमनी, मोहम्मद आदिल शाह, सुल्तान यूसुफ आदिल शाह, मीर मीर निज़ाम। तो राइट आंसर इसका हो जाएगा मीर निज़ाम ने करवाया था। और कब करवाया था? 1793 ईस्वी में अपनी प्रशंसा में इसने कराया था। मीर निज़ाम ने अपनी प्रशंसा में तुजुक ए आसफ़ी का निर्माण करवाया था और इसका लेखन और चित्रण इसने दोनों करवाया था। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 24, आकाश में रंग बिरंगे बादल किस शैली के चित्रों की विशेषता है? राजपूत शैली, मुगल शैली, ईरानी शैली, दक्खिनी शैली। तो राइट आंसर इसका डी हो जाएगा, दक्खिनी शैली में आकाश में रंग बिरंगे बादलों का चित्रण हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 25 और ये लास्ट क्वेश्चन है, तूती द्वारा वधू का मार्गदर्शन चित्र किस शैली से रिलेटेड है? राजपूत शैली, मुगल शैली, ईरानी शैली, दक्खिनी शैली। मैंने चित्रों को इसलिए शामिल किया है कि कभी चित्र ऐसे पूछ देगा तो बिल्कुल आपको क्लैश करेगा कि ये हमने किस शैली में पढ़ा था। तो इसका राइट आंसर दक्खिनी शैली हो जाएगा। तूती द्वारा वधू का मार्गदर्शन नामक जो चित्र है वो ये दक्खिनी शैली में है। ओके, तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो कैसी लगी? अगर अच्छी लगी हो तो लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट ज़रूर करिए कि मुझे ये वीडियो अच्छी लगी। मैंने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की आप लोगों को समझाने की और दक्षिण चित्रकला शैली को पूरी तरह से कंप्लीट कर दिया। आपको ये वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए। Thank you for watching my video and keep watching, keep learning. Bye bye.